नाउन को हिंदी में संग्या कहते हैं, हिंदी ग्रामर में हम पढ़ाएंगे आपको संग्या, इंग्लिश में आपको नाउन पढ़ाएंगे संग्या का इसे ड्यक्ती, बस्तू स्थान या जान्मरादी के नाम को कहते हैं देखे हैं हमें जैसे आज राम नाम आ गया, काउ एक जानवर आ गया देखे है अनिमल्स, डैली एक लेस है और बैर फिंग्स है जब भी हम कोई चीज देखते हैं तो हम देखते हैं तो मैं दिमाग में सबसे पहले उसका नाम आता है जैसे अगर कोई इंसान खड़ा है तो अपता उसका कोई नाम होगा माली जी मैं खड़िकों आपके सामने, पूछू कि आपसे बच्चों मेरा नाम क्या है तो आप क्या बताओगे राधा मैं यार लिया मैं यह नहीं नहीं बताओगे ना, मेरा नाम बंदना है सब्लब मुझे नाम से जानते हैं तो मेरा नाम क्या बताओगा बंदना तो यह जानवर खड़ा है तो इसके चार पैर है एक पूँच है तो इसके सो तई जानवर होते हैं लेकिन हमें उसको देख करके दिमांग में क्या चिजाती है भाई देखो यह गाय है वो बैर है वो लॉयान है तो इस तरह से नाम जो है एनिमल के नेम को भी डिफाइन करता है अब आप से कोई कूछ दें की इंडिया की कैपिटल क्या है इंडिया की भारत की राज़धानी क्या है तो आप क्या पताओगे आप लखनाव रहाबाद यह सुद्ट नहीं बताओगे आप क्या बताओगे? डैली. डैली हमारे इंडिया की क्या है? डैपिडल है. और यूपी यारी उत्तरकदेश की क्या है? आप बताओगे लखनव. ठीक है ना? इस तरह से हम आपको बता रहे हैं कि प्लेस आपको डिफाइन करता है कोई भी नाम. जैसे आपका डैली हो गया, आपका लवनव हो गया, आपका इंडिया हो गया, ओके? यह प्लेस को डिफाइन करता है. नास आपका ठीक हो गया, कोई भी ठीक? मालने एक इसकूल से आपको मटेरियल्स मिला. तो आपको क्या मिला? आपको होगी कि हमें बैली, हमें बुक्स मिली, हमें आईकाल्ड मिला, प्राइ मिला, बेल्ट मिला, घर में आके किसे को तुझे का बेटा, what is this, तो आप क्या कहोगे, this is fan, what is this, this is my chair, ओके, तो things भी, कहना नाम, things को भी define करता है, किसी चीज का नाम अगर आ रहा है, ओके, नाम से दो चीज हमें पता चरू रही है, तो वो क्या कहलाती है, नाम कहलात तो यह तो इंसानों के नाम है, यानि किसी पर्टिपुलर नाम है, next, animal, animal के आपके कहीं लेटिज कहीं कहीं रखनें, को बूछने का मालों की, आपकी बुट हारती है, आपकी बुट हारती है, आप बताते हैं, यहां मेरे बुट ड़ीपे रखनी है, यह मेरे चाजु जो है वो बिजन अगर में रखनी है, ठीक है ना, तो क्या होता है, यह मेरे डिफाइड करता है, प्लेस को, कौन डिफाइड करता है, नाम डिफाइड करता है, ठीक है, next है आपका next and last things, कोई भी चीज, जैसे bag, box, table, cup, football, etc, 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 ठीक है, तो यह चीज़े क्या है आपकी, रखोधित करने वाली है, जैसे की, देखे, आपको फिर में एक बार आपको रिफीट कर रही हूँ, नाम डिफाइड करता है, नाम डिफाइड करता है, या बताता है किसका person, animals, place or thing, यानि किसी व्यक्ति, genre, किसी जगर, और किसी चीज के बारे में, जो प्रदर्शित करता ह तो उसे क्या कहते है, नाम कहते है, I think आपको समझ में आ गया होगा, आपके notebook से मैं एक picture जो है, उसको capture करके आपको भेज रही हूँ, आप उसको clear करके मुझे बताइए, link करके बताइए, कि वो photos बनी हुई है, उनके नाम क्या है, ठीक है, ताकि मुझे पता चल सके कि आपक कितना समझ में आया, और अगर नहीं समझ में आया, तो आपने कमेंट कीजिए, ताकि हम अपने इसमें सड़ी और सुहार कर सके, ओके, अच्छे से आपको समझा सके,